उत्तराखंड को यूं ही देवभूमि नहीं कहा जाता। ये कितना बड़ा पत्थर आपको नजर आ रहा होगा और मान्यता इसकी यह है कि एक इस उंगली लगाने से ये पत्थर पूरा हिल जाता है। यही चेक करने हम आए थे। यूं ही इस जगह को नहीं कहा जाता कि नास्तिक भी यहाँ आस्तिक हो जाता है। कई टन बड़ा ये पत्थर आपको नजर आ रहा होगा। ये ठीक जिसको पांचवा धाम कहा जाता है, सेम नागराजा के ऊपर जो ये मंदिर है उसके ठीक एक किलोमीटर दूर आपको ये पत्थर नजर आएगा। सेम मुखेम में ये है। अब ये देखिएगा, इस चमत्कार को आप खुद देखिएगा कि कैसे ये पत्थर हिलता है कि नहीं हिलता है। ये देखिए, मेरी एक उंगली है और उंगली में जैसे इसमें टच करूंगा, ये देखिएगा, अगर मैं कैमरामैन को थोड़ा आगे आ जाए, ये हिल रहा है वास्तव में। ये देखिएगा, ये हमारे लिए भी एक आ, बिल्कुल अचरज करने वाली चीज है कि कौन सी साइंस इसके पीछे है या कौन सी देवीय शक्तियां इसके पीछे है। ये पूरा पत्थर हिल रहा है। ये देखिए, थोड़ा आगे आ जाएं अगर आपको नजर नहीं आ रहा होगा हिलते हुए तो। ये वास्तव में ये देखिएगा ना, एक मात्र एक उंगली से ये कई टन बड़ा पत्थर ये हिल जाता है। ये देखिएगा, और यहाँ पर कई लोग आते हैं, अपनी मन्नतें मांगते हैं। ये देखिएगा, और अब अगर मैं इसको पूरे हाथ से हिलाऊंगा तो ये पूरे हाथ से ये हिलेगा नहीं। अब ये देखिएगा, पूरे हाथ से मैं हिलाता हूं इसको, अगर मैं इसको पुश करूंगा पीछे की साइड तो ये पूरे उससे नहीं हिलेगा, नहीं हिल पाएगा ये पूरा। लेकिन हल्का सा उंगली से करूंगा तो ये देखिएगा, उंगली से ये हिलना शुरू हो जाएगा। थोड़ा आगे आए जरा, जूम करके देखें जरा इसको, ये देखिएगा ये हिल रहा है, ये देखिए पत्थर पूरा। तो यूं ही उत्तराखंड को देवभूमि नहीं कहा जाता, यूं ही नहीं कहा जाता कि उत्तराखंड में देवताओं का वास है। यहाँ पर जगह जगह पर देवताओं का वास है और ये चमत्कार आपको देखने को मिलेंगे। तो अगर आपको इसके दर्शन करने हैं तो आप प्रतापनगर में जो सेम मुखेम जगह है वहां पर नागराजा का मंदिर है और नागराजा का मंदिर से ऊपर ये जगह है। जरूर आइएगा, घूमिएगा जरूर और दिव्य चमत्कार को खुद अपनी आंखों से देखिएगा। जो कहते हैं कि हम लोग नास्तिक हैं वो भी यहाँ पर आइएगा और देखिएगा आखिर इतना बड़ा ये पत्थर है, केवल एक उंगली से हिल जाता है और इसको अगर पुश करो दोनों हाथों से तो नहीं हिलता। तो शायद वो नास्तिक भी यहाँ आकर आस्तिक हो जाए। तो जरूर इसके दर्शन करिएगा।